भुइयां के गोठ संगी, भुइयां के गोठ, भुइयां के गोठ संगी, भुइयां के गोठ। गोठ नवा तकनीक ज्ञान के, विशेषज्ञ ले समाधान के। पशु मछली मुर्गी पालन के, उन्नत खेती गीत गान के। स्वस्थ सुखी खुशहाल छत्तीसगढ़ के किसान। रसता है भुइयां के गोठ संगी, भुइयां के गोठ, भुइयां के गोठ संगी, भुइयां के गोठ, भुइयां के गोठ संगी, भुइयां के गोठ, भुइयां के गोठ संगी, भुइयां के गोठ।
कार्यक्रम देखइया जम्मो दर्शक मन ला राम राम। छत्तीसगढ़ के बारे में एक ठन हाना बड़ा चलन में है कि छत्तीसगढ़ में 36 किस्म के भाजी। भाई हम तो किथन कि 36 किस्म के नहीं, कहूँ गिने ल जाबो तो एकरो ले कतको ज़्यादा हो जाही। छत्तीसगढ़ में भाजी ला बड़ा चाव से खाए जाथे और बाजार में कहूँ ताज़ा ताज़ा भाजी दिखिस तो एकदम चटपट उठ जाथे आदमी, ओकर कीमत भी नहीं दिखे, कहूँ 50 रुपये पाव है चना भाजी तभो ले ली। और ये हमारे चना दाल डाल के, बरी डाल के, कभी आलू संग, ते कभी भाटा संग, ते कभी जैसे कोहड़ा के भाजी ला हमन कोहड़ा के लोआ संग बना के खाथन। ऐसे ही किस्म किस्म के आनी बानी के स्वाद लगा के खाए के चलन है। तो आज हम छत्तीसगढ़ के भाजी की खेती यही विषय ऊपर बातचीत करबो। कभी व्यावसायिक खेती हमारे किसान भाई मन करें तो ये अच्छा फायदा की खेती हो सकथे। तो आओ आज हमन भाजी की खेती यही विषय ऊपर बातचीत करन और जानकारी दे खातिर हमारे बीच आए हैं डॉक्टर अमित दीक्षित, प्रमुख वैज्ञानिक, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर। तो राम राम डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
और जैसन कि आज के विषय है भाजी, एकदम हरियर भाजी के और बाजार भी एकदम भरे हुए भाजी से। तो सबले पहले हम ये जानना चाहबो कि छत्तीसगढ़ में भाजी के व्यावसायिक खेती के का संभावना है?
छत्तीसगढ़ में व्यावसायिक खेती की अगर हम बात करें तो किसान जो है छोटे-छोटे जगहों में लगाता है।
हाँ।
अगर भाजी की हम बात करें, जगह मिल गई, जैसे बरबट्टी लगाएगा तो बीच में लगा देगा।
जतका भी जगह मिल गया ओकर
और अगर मान लो टमाटर लगा रहा है, बैगन लगा रहा है, मिर्ची लगा रहा है, तो उसके बीच बीच में भाजी को लगाता है। लेकिन अगर व्यावसायिक खेती की हम बात करें तो भाजी में बहुत ज़्यादा फायदा है। और उसको ऐसा किसान भाई ऐसा उसको समय लगाए कि एक भाजी लगाए, फिर दस दिन बाद दूसरी भाजी लगाए, मतलब अंतराल रखे, समय के अंतराल रखेगा तो मार्केट में वो लगातार चार से पाँच महीना वो मार्केट को दे पाएगा और अच्छी व्यवसायिक खेती करके मुनाफा कमा सकता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ, और हम कोई अ, दूसरा स, अ, साग भाजी लगाए हन तो वो निश्चित ही कभी पचास दिन में आत, कभी साठ दिन में आते।
बिल्कुल।
और भाजी कतका दिन में हम तोड़ तोड़ के बाजार में लेके के हम्म हम्म।
अच्छा, अगर भाजी की बात करें तो देखो, अगर मेथी की बात करें तो बीस से बाईस दिन में वो तोड़ने लायक हो जाती है।
हम्म हम्म हम्म
और अगर हम पालक की बात करें तो पच्चीस अट्ठाईस दिन में चालू हो जाती है।
हम्म हम्म। अच्छा।
धनिया में थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन चौलाई भाजी हुई उगे उगे में, क्योंकि धनिया का क्या है कि थोड़ा सा लगाए के तरीके थोड़ा सा कठिन है, तो उससे क्या होता है कि आठ दस दिन लग जाते हैं उगने में, उसके बाद तो जल्दी आ जाते हैं।
हम्म हम्म। थोड़ा उगे में समय लगता है। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अच्छा, दूसरा क्या है, जैसे लाल भाजी है, चौलाई भाजी है, ये भी बीस से बाईस दिन में तैयार हो जाते हैं।
हम्म हम्म।
तो बहुत अच्छा है कि लगाए, काटे, फिर लगाए, फिर काटे, मतलब लगातार।
हम्म हम्म। खेत खाली हो गए और किसान कर बढ़िया ओकर फायदा हो गए।
बिल्कुल। अच्छा, किसान भाई क्या करते, जो धान लेते, धान के बाद खाली छोड़ देते, तो इसमें बहुत कम मेंटेनेंस है, बोलना चाहिए कि बहुत कम कहते हैं दवाई देखभाल जो बोलते हैं, कीड़ा है, दवाई है और बीमारी है, बहुत कम मात्रा में आते।
हम्म हम्म। देखभाल, हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो बहुत अच्छा इसका व्यवसायिक खेती हो सकती है और मैं तो चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा एरिया में जो है इसको लगाएं।
हम्म हम्म। और किसान भाई में जो भी अ, समस्या आथे वो सब ला जानथे ओमन ह, काबर कि अ, रात दिन अपन बारी बखरी में उगावत रहिथे।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये बड़ा अच्छा बात बतायो अपन ह। और पहली के दिन में ऐसे रहा है कि पहले तो आदमी स्वादे बर खात रहिस होही, अब तो अपन सेहत ला भी देख के एकर सेती मांग ज़्यादा है।
बिल्कुल। सेहत भी देखना है, क्योंकि जो भाजी होती है, हर भाजी में अलग अलग गुण है।
हाँ। हम्म हम्म।
तो जैसे मान लो पालक की बात करें तो इसमें जितना आयरन है वो किसी प्रकार की कोई भी सब्जी में नहीं मिलेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अभी कोरोना काल में क्या हो रहा था कि डॉक्टर साहब लोग बोल रहे थे कि आयरन की गोली खाओ, जिंक की गोली खाओ।
हम्म हम्म। हम्म
सबसे अच्छा है कि आप नेचुरल तरीके से आप भाजी उगाएं और भाजी लगाएं।
हम्म। हम्म हम्म।
और मैं तो बोलूँगा कि चाहे वो शहर में रहता हो, चाहे गांव में रहता हो, ज़मीन हो मत हो, छोटे से एरिया में लगाओ, लेकिन भाजी को तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों में लगाना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म
और जितना फ़ायदा भाजी लगाने में, खाने में, स्वयं लगाने में आएगा, उतना खरीद के खाने में नहीं आता।
हम्म हम्म। नहीं आए। और और जो स्वाद अपन खुद के उगाए में रहिथे और वो तो एकदम अद्भुत रहिथे।
तो बिल्कुल।
हम्म हम्म।
तो जैसे पालक है, पनीर में डाल के बना, दाल में थोड़ा सा डाल दे, मतलब स्वाद आते और बच्चे लोग भी उसको चाव से खाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो धीरे धीरे उसको बढ़ाना चाहिए। जैसे अब धनिया है, ये धनिया बारह महीना आती है, ये बारह महीना धनिया आती है।
हम्म हम्म हम्म।
और ये धनिया देखिए, अभी आप छोटे में इसको काट लिए, बाजार में लोग आप बड़ा बड़ा आएगा, तो ये इसका जो स्वाद होगा, इसकी जो खुशबू होगी, वो बड़े धनिया में या हाइब्रिड जो आजकल चले हैं उसमें नहीं आते।
बड़े बड़े भी आते हैं। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
ये देसी धनिया है और ये देसी धनिया के बीज भी आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं।
हम्म। हाँ।
ये तो कुछ नहीं है, आराम से ले, पाँच पाँच दस दस रुपए में मस्त।
हम्म। हम्म हम्म। वही तो जो बाजार में आथे ते देखबे और भर्री के जो धन, अ, धनिया आथे ओकर खुशबू में बहुत अंतर रहथे।
हाँ, बहुत अंतर रहते हैं। तो ये धनिया जैसे है, ये आराम से इसको लगा और दाल में, सब्जी में, जिसमें डालना डालो, चटनी बना के खाओ तो बहुत कहते हैं अच्छा इसका फायदा है।
हम्म। चटनी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसी प्रकार लाल भाजी की हम बात करें, ये लाल भाजी, ये लाल भाजी जैसी जैसे ठंड बढ़ेगा, जैसे जैसे ठंड बढ़ेगा तो थोड़ा थोड़ा बाद ये लाल भाजी थोड़ा कम हो जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
सबसे अच्छा लाल भाजी अपने को मिलेगा फरवरी में, मार्च में।
हम्म हम्म।
थोड़ा सा गर्मी आएगी ना तो लाल भाजी अच्छा मिलता है। थोड़ा सा ठंड में दिक्कत आती है कि ये जो पतला जितना लाल दिख रहा है, धीरे धीरे जब ठंड बढ़ी, दिसंबर के माह में इसमें सफ़ेद सफ़ेद फफूंद लग जाते हैं, तो लाल भाजी थोड़ा कम हो जाएगी।
हम्म। फफूंद लग जाते हैं, हाँ।
लाल भाजी में सबसे ज़्यादा आयरन और कैल्शियम होते हैं और खून की मात्रा बढ़ाने के लिए पालक और लाल भाजी का जितना ज़्यादा उपयोग करोगे उतना आप दूसरे जो दवाइयाँ आती हैं वो उसमें फ़ायदा नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये सबसे अच्छा तरीका है।
और मोला लगथे बहुत बहुत स्वाद में भी बढ़िया रहते, सब खाते हैं।
हाँ, ये लाल भाजी के बीज है, छोटे छोटे होते, लाल रंग के होते हैं, मस्त लगा और 20 से 22 दिन में आराम से इसमें जो है काटने लायक हो जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। लगा दो। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ये है।
तो ये अच्छा जानकारी दो। अभी अ, किस समय में अभी किसान भाई लगाना चाहें तो कौन कौन सा भाजी लगा सकते?
देखिए, सबसे अच्छा समय है ठंड का।
हम्म हम्म।
कुछ भाजियाँ ऐसी होती है जो गर्मी में, जैसे पालक है, मेथी है, होगी तो, लेकिन बहुत छोटे-छोटे पौधे होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। छोटे छोटे, हाँ।
अभी जो सीजन समय चल रहा है इसमें सब प्रकार की भाजी, चाहे मेथी की बात करें, चाहे पालक की बात करें, चाहे हम लाल भाजी की बात करें, चाहे हम ये देखिए आप जरी भाजी, खेड़ा भाजी बोलते हैं, इसकी बात करें।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसके अलावा प्याज भाजी, अभी सबसे अच्छा प्याज भाजी खा, उसके बाद जो है होली के जब समय आई तब इसका कंद कांदा बन जाएगी।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। कांदा बन जाही ओकर।
तो ये प्याज भाजी हो गए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
धनिया में और पालक में क्या होता है, चना भाजी सबसे अच्छा है।
चना भाजी, तिवरा भाजी।
चना भाजी अभी खा, क्योंकि चना भाजी में क्या होता है कि 2 से 3 बार अपने को इसका भाजी में लेना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जितना ज़्यादा आप ऊपर से उसको काटोगे उतना ज़्यादा उसमें कल्ले फूटेंगे और उतने ज़्यादा उसमें ब्रांचेस आएंगी, बहुत घना होगा और जितना घना होगा उतने उतने उसमें दाना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो बहुत सारी भाजियां हैं, सब प्रकार की भाजियों का उपयोग अभी अपन कर सकते हैं। छोटे छोटे एरिया में लगा के पहले
मतलब चना भाजी के यदि आ, हम ओकर कटिंग करके ओला भाजी के रूप में भी बेचन तो आ, फसल ला कोई नुकसान नहीं और बल्कि फायदा है।
बिल्कुल नहीं हो जाते, फायदा है। और मार्केट में आ रहा है और हम लोग भी रिसर्च सेंटर में भी हम लोग जो है भाजी को के रूप में बेचते हैं।
तो ये अच्छा बात। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उस, उसमें क्या होता है, ये मानिए आप कि 15 से 20% उत्पादन बढ़ता है।
हम्म हम्म। और मोला लगता है बाजार में अभी एकदम पचास रुपये पाव में बिकत होई वो।
हाँ, प्याज भाजी, प्याज भाजी और चना भाजी, इसका रेट हर समय ज़्यादा रहते हैं और सबसे ज़्यादा फायदे है, क्योंकि चना भाजी में सबसे ज़्यादा प्रोटीन है, जितना दाल में नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
चना दाल में जितना प्रोटीन नहीं है उतना हरे भाजी में।
भाजी में। तो ये आपने बहुत अच्छा जानकारी दे। अच्छा, भाजी लगाना है तो फिर आ, आ, अपन क्यारी के खेत के तैयारी कैसे करना चाहिए किसान भाई मन ला?
हाँ, भाजी जो भी भाजी अपने को लगाना है, थोड़ा सा बस इतना ध्यान रखना है कि पानी मत भरे, क्योंकि पानी भरेगा तो सड़ जाएगा।
हम्म।
बाकी ज़्यादा तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हम्म हम्म।
इसमें क्या होता है कि एक गहरी जुताई करने के बाद दो से तीन बार कल्टीवेटर चला दो।
हम्म हम्म।
चलाने के बाद अगर आप उसमें रोटोवेटर नहीं भी चलाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है और आराम से उसको लाइन लाइन में, एक लाइन से दूसरे लाइन की दूरी जो है 20 सेंटीमीटर रखो और बीज को एक एक लाइन में डाल दो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बो देना। हम्म हम्म। हम्म
इससे क्या होता है कि बीच में अगर दो से तीन कटिंग अपने को लेना है, जैसे मेथी है, मेथी R M T three zero one, ये जो किस्म है ये मेथी पंत नगर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, कृषि महाविद्यालय जैसे इंदिरा गांधी है वैसी पंत नगर है, वहाँ से निकली हुई है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
R M T three zero one,
अच्छा, R M P three zero one.
R M T three zero one.
हम्म हम्म।
इसका ये फायदा है कि इसमें मेथी में क्या होता है कि सीधा सीधा जड़ से उखाड़ना पड़ता है।
हम्म हम्म।
अभी मैं दिखाने के लिए इसको लेके आया हूँ, लेकिन मेथी R M T three zero one में एक कटिंग करने के बाद भी मेथी और अच्छा होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, अब हम दो तीन कटिंग कर सकते हैं ओकर।
हाँ, और मेथी इसका जो बीज है वो सबसे अच्छा बीज होता है और सबसे ज़्यादा अगर मेथी की खुशबू है तो ये हमारी जो रिसर्च की वैरायटी है R M T three zero one, इसका बीज उत्पादन हम लोग इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में ले भी रहे हैं, तो इसका बहुत अच्छा है, बीज मिल जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो वहाँ से आसानी से बीज भी मिल जाए।
तो अपने को लाइन में लगाने से ये फ़ायदा है कि अगर बीच में खरपतवार भी आते हैं तो उसको अपन उखाड़ सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और मेथी का जो बीज उत्पादन है उसके लिए अपने को तीन महीना फसल को खेत में रखना पड़ेगा, तब वो बीज बनेगा, पकेगा।
हाँ, आसानी से। हम्म हम्म। हम्म अच्छा। हम्म हम्म।
इसलिए उसमें दो से तीन बार अपने को निदाई गुड़ाई करना है। और भाजी में किसी प्रकार का खरपतवार या निंदानाशी जो होता है वो नहीं डालना चाहिए, क्योंकि बहुत पतले उसके सॉफ्ट कहते हैं, मुलायम उसके पत्ते होते हैं, नुकसान कर जाएगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। ज़्यादा दवाई नुकसान भी करते हैं। हम्म हम्म हम्म। तो ये अच्छा जानकारी दे।
तो लाइन में लगाना है, 20 सेंटीमीटर की दूरी में एक एक लाइन रखना है, और कोई भी हो, चाहे धनिया हो, चाहे मेथी हो, चाहे पालक हो, लगाना है।
हाँ जी। हम्म हम्म। हम्म
जैसे धनिया है, ये धनिया के केस में भी ऐसी है, पंत हरितमा एक किस्म है, और गुजरात धनिया एक दो तीन, जो गुजरात की जितनी भी धनिया होती है जो किसी विश्वविद्यालय से निकली है, उसमें बहुत अच्छी खुशबू होती है।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कुछ धनिया ऐसी होती है जो खुशबू नहीं होती, पत्ते उसके पत्ते उसके चौड़े होते हैं।
हम्म, दिखी बढ़िया।
जैसे ये जो धनिया है इसके जो पत्ते हैं ये छोटे हैं, छोटे छोटे हैं।
हम्म हम्म हम्म। छोटे छोटे। हम्म हम्म।
इसमें जो खुशबू होगी वो बड़े पत्तों वाले में नहीं होगी।
अच्छा।
और मैं तो किसान भाइयों को यही बताऊंगा कि जो रिसर्च से निकली है उनको या देसी धनिया को ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करें।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
हाइब्रिड में नो थोड़ा सा उत्पादन ज़्यादा मिलेगा, लेकिन रेट आपको उतना नहीं मिल पाएगा।
हम्म हम्म। हाँ, जब हम बाजार में जाथन और जब पसरा लगा के अ, बैठे रहिथे सब्जी भाजी बेचैया मन, ओमन ये देसी धनिया है करके ओकर अ, अधिक कीमत बताथे।
बिल्कुल। हाँ, और अगर कीमत बताते और थोड़ा सा सूंघने की आदत है तो अपन सूंघ के देखते हैं उसको कि खुशबू अच्छी है कि नहीं है।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो थोड़ा सा देसी धनिया का उपयोग करें।
हम्म।
और जो कृषि महाविद्यालयों से पूरे भारत में जहाँ भी कृषि महाविद्यालय हैं वहाँ से जो रिसर्च वाली, अनुसंधान वाली जो किस्में निकलती है उसको लगाना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, ये मन आपन बढ़िया जानकारी देव। कई बार का होथे कि हम जैसे कोई फसल लगाथन, जैसे हम एक दिन एक बार का करे रहेन कि आलू लगाएन जैसे ही, तो ओमे उम, अ, लाल भाजी छीट दे रही और आलू जब तक ऊपर आइस त लाल भाजी थोड़ा बड़े हो गए और फिर एक फसल उहू हो गए, तो यहू अ, अच्छा चीज लगिस।
हम्म। हम्म। हम्म।
है ना?
हाँ, अच्छा तरीका है। जितनी भी कहते हैं, सबसे अच्छा तरीका है कि जितने भी बड़े बड़े ऑर्चर्ड, जो आम के बगीचा है, अमरूद के बगीचा है, अनार के बगीचा है, उसके बीच में अपने को ये बिल्कुल जो है भाजी खाली जगह में भाजी लगाना है।
हम्म। हम्म हम्म। खाली जगह में। हम्म हम्म।
इसके अलावा जैसे अपन ने बरबट्टी लिया और अपन ने आपने जैसे आलू बताया, आलू को मेड़ में लगाया, मट्टी चढ़ा दिए, बीच बीच में पूरी नालियां हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अगर मान लो वहाँ पानी नहीं भरता, नाली में पानी दिए और निकल जा रहा है, तो उस नालियों में जैसे अंबिकापुर साइड में क्या होता है कि रेतीली जमीन होती है, वहाँ पानी भरता नहीं, तो हल्की जमीन जहाँ भी किसान भाइयों को मिले वहाँ पे अपन बीच बीच में भाजी छींट सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म, और जमीन के अच्छा भरपूर उपयोग, एक संग में दूसरा फसल भी लग सके।
बिल्कुल वही, बिल्कुल। और जितने भी बड़े बड़े ऑर्चर्ड हैं, आम के, अमरूद के जो बगीचा मैंने बताया आपको, उसमें तो लगाना ही है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म, तो जब बीजा डालथन हम अ, ओमे तो वो समय का सावधानी रखना चाहिए?
उसमें ये सावधानी रखना है कि थोड़ा सा पहले कटिंग करना है पेड़ों के, क्योंकि ज़्यादा छाया होगी तो उतना अच्छा ग्रोथ नहीं होगा पौधों का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कटिंग छटिंग करने के बाद छोटा जो ट्रैक्टर आता है या खुद किसान भाई अपने खुरपी कुदाली से उसके गुड़ाई कर ले और छींट ले, ज़्यादा उसमें ध्यान देने की जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और जो जो थाला बनाए हुए हैं आम और उसके उसके बाद जो जगह बचते उसमें लगाना है।
हम्म। हम्म। हम्म
या एक आम से दूसरे आम की दूरी जैसे दस दस मीटर में एक आम लगाता है, उसके बीच में जो जगह है उसमें बहुत अच्छा है कि आप भाजी लगाओ,
हम्म। लगाथे जगह। हम्म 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 हम्म। तो
तो जमा जमीन के जगह भी कहते हैं यूज हो जाएगा और थोड़ा सा अच्छा उत्पादन मिलेगा।
हम्म।
और जब तक आम गर्मी में आम मिलेगा और ठंड में आप भाजी खाओ।
हम्म हम्म। अच्छा, और सिंचाई कैसे ढंग के करना चाहिए मैं?
जितनी भी भाजी की जो फसल अपन लेते हैं उसमें सिंचाई जो है कम लगती है, हल्की सिंचाई लगती है।
हम्म हम्म। हम्म।
और जब भाजी पक जाती है और हम फिर उसको बीज उत्पादन लेते हैं तब अपने को पानी जो है ज़्यादा लगता है, देखभाल ज़्यादा जरूरत पड़ती है।
हम्म। हम्म हम्म। और ज़्यादा देखभाल की भी जरूरत है। हम्म हम्म।
उसी समय कीड़ा और बीमारी भी आती है।
हम्म हम्म।
लेकिन जब भाजी लगाए हुए हैं तो आठ से दस दिन के अंतराल पर पानी देना चाहिए और पानी हल्की विधि से देना है, ज़्यादा गहरी और ज़्यादा पानी नहीं देना है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, एक चीज़ और देखें डॉक्टर साहब कि जब हम भाजी बोथन, जैसे लाल भाजी चौलाई में मैं अधिकतर देखे हूँ कि जैसे थोकन उगिस लगभग चार इंच के, तो पता चलथे कुछ अ, म, पौधा मन मुरझावत है, अइला गए है और खातू पानी सबो बराबर देहन, फिर का कारण होते हुआ?
हाँ हाँ हाँ। हम्म। इसमें क्या होता है, जैसे दूसरी जो फसल है जैसे टमाटर है, गोभी है, इसमें जब नर्सरी तैयार करते हैं तो उसमें डैम्पिंग ऑफ जो बोलते हैं ना, ऊपर से झुक जाता है, वो इसमें तो नहीं आता।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, हाँ।
लेकिन इसमें क्या होता है कि एक बोलते हैं विल्ट, सूखा रोग, ज़्यादा मॉइस्चर मतलब जो नमी की अधिकता।
हम्म। अच्छा, रोज रोज पानी नहीं देना मतलब।
हाँ, अधिकता के कारण उसमें क्या होता है कि जड़ उसका बहुत मुलायम होते हैं।
हम्म।
ये जो लाल भाजी है ये देखिए आप, बहुत अच्छा पक गए, और इसका जड़ बहुत ऐसे दिखने में ऐसा दिख रहा है, लेकिन इतनी मुलायम है कि ये ऐसा टूट जा रहा है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये क्या होता है, इसमें पानी सहन करने की जो क्षमता है इस जड़ में बहुत कम होती है।
हम्म, हम्म।
ज़्यादा पानी देने के कारण इसमें विल्ट, जो सूखा रोग जो बोलते हैं ना, वो लग जाता है।
हम्म। अच्छा।
वो विल्ट ऐसा नहीं कि सूखा रोग नाम है तो सूखे में लगेगा, ज़्यादा पानी में भी लगता है।
ऐसा नहीं है। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये है उसका सबसे ज़्यादा कि आप बीच बीच में देखेंगे कि मुरझा जाता है,
मुरझा देते हैं। अच्छा, एक चीज़ और बीमारी में देखे हो, जैसे लाल भाजी में आ, सफ़ेद सफ़ेद ऐसे अ, वो सर्पिला आकार पे ऐसे आ, बीमारी लग जाते या पीछे तरफ सफ़ेद सफ़ेद दिखते, ओकर कारण का है?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, क्या होता है कि ये जो लाल भाजी है सबसे ज़्यादा, ये लाल भाजी में अच्छे पत्ते दिख रहे हैं, ग्रीन लाल मिक्स दिख रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
कई बार क्या होता है कि जैसी बदली का समय आता है, जैसी बदली होगी, ज़्यादा ठंड पड़ी और पाला पड़ गया, वहाँ पे रातों रात पूरा पत्ते सफ़ेद हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसको बोलते हैं पाउडरी मिल्डो, सफ़ेद उकटा बीमारी।
हम्म। अच्छा।
सफ़ेद उकटा बीमारी में क्या होता है कि पूरा पत्ता सफ़ेद हो जाता है, जिसके कारण पत्ते जो है अगर सफ़ेद हो गया तो इसका कोई बाजार में मूल्य होगा नहीं, कोई नहीं लेगा,
हम्म। और ओला ओला उपयोग करे में ओकर स्वाद भी अच्छा नहीं रहा।
अच्छा नहीं लगते और डर लगते। हम भी बाजार में जाएंगे तो क्यों सफ़ेद वाला पत्ता वाला लेंगे।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
दूसरा एक और बीमारी लगता है कि पत्ते के पीछे दाने दाने हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। दाना दाना।
ये दो बीमारी सबसे ज़्यादा लगती है, जो कि जब बादल होते हैं और अधिक पानी देते हैं तब लगती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो किसी भी परिस्थिति में अगर बादल हो रहे हैं तो अपने को ध्यान रखना है कि खेत में बिल्कुल पानी मत हो, सूखा रहे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और दूसरे दिन अपने को कोई भी कॉपर युक्त दवा, कॉपर जिसमें जिसमें कॉपर हो उसकी युक्त दवा का भुरकाव या छिड़काव, ऊपर से पाउडर डाल दें या घोर के उसको स्प्रे कर दें, तो उससे क्या होगा, थोड़ा कम प्रभाव पड़ेगा।
अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। स्प्रे कर दे। हम्म, हम्म। अच्छा।
और किसी भी परिस्थिति में बादल मत आए, और बादल तो आ सकते हैं, कोई रोके तो दवाई का ध्यान रखना है दूसरे दिन।
हम्म, हम्म। आ सकते हो, रोक कैसे रोकबो? हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अभी अ, जैसे चलन में हमारे किसान भाई बहन हा, अ, सिंचाई के अ, जो टपक पद्धति है, ड्रिप इरिगेशन, या फिर कई झन मन हा नेट हाउस बनाए हैं या पॉली हाउस बनाए हैं, वो भी कैसे ढंग के हम भाजी की खेती कर सकते हैं?
हम्म। तो भाजी में नेट ड्रिप सिंचाई जो टपक सिंचाई है वो फायदे का सौदा नहीं है, इसलिए क्योंकि भाजी अपन लगाते हैं पास पास और उसमें जो ड्रिपर्स हैं वो बहुत पास पास लगेंगे, इसलिए अगर ड्रिप से ड्रिप लगा हुआ है टमाटर में और ड्रिप से सिंचाई हो रही है तो बीच बीच में उसमें जो जगह है उसमें आप भाजी लगा दें, तो ड्रिप से पानी टमाटर में जब वो देगा तो थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर अपने आप सोख लेते तो मिल जाएगी।
हाँ। अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। सोख लेते तो हमें अच्छा रहते। हम्म।
और रही बात नेट की, नेट हाउस में अगर हम भाजी लगाते हैं या ग्रीन हाउस में भाजी लगाते हैं, बहुत ज़्यादा फायदा है, बहुत ज़्यादा फायदा है, क्योंकि नेट हाउस में अगर हम लगा रहे हैं तो आप ये मान लें कि जितना भी अभी माहों आ रहे हैं, क्योंकि ठंडी बढ़ रही है, माहों का प्रकोप बढ़ रहा है,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। और धान जैसने कटाई होइस वो दूसरा फसल मन में आ जाते।
दूसरा फसल में उड़ उड़ के आई।
हम्म, हम्म। हम्म।
देखना जैसे धान अभी पट, कट रहा है तो लाइट में भी ग्रीन हरा हरा चिपके दिखते हैं, तो वो इनमें सब में चिपकेगा।
हाँ, बहुत। हम्म, हम्म।
तो नेट में अगर नेट हाउस में लगाएंगे, जैसे मच्छर अपन मच्छरदानी घर में लगाते हैं तो मच्छर से हम बचते हैं, वैसे ही इसमें नेट हाउस में अगर खेती करेंगे तो वो जो छोटा छोटा माहो है उससे बचत होगी, जो भी बीमारी, जो भी कीड़े हैं वो उससे बचत होगी।
मच्छरदानी लगाए। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। या फिर और दूसरा भी जो मक्खी। हम्म, हम्म।
और कीड़े कम आएंगे तो बीमारी भी अपने आप कम होगी, क्योंकि कई बीमारियों को कीड़े फैलाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कीड़े एक दूसरी जगह में बैठ के बीमारी को फैलाता है।
अच्छा।
बीमारी का जो स्प्रेडिंग है, जो फैलाव है ना, वो कीड़ों के कारण होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, तो एक तरह से यहू में बचाव हो जाही।
बचाव हो जाए।
अच्छा, कहूँ हमारे देसी तरीका से देसी खातू वातू उपयोग करके तो हमें अ, कम से कम हम रासायनिक खाद ऊपर अ, निर्भर रहन, तो ओकर लिए का करना चाहिए?
हाँ, क्योंकि जितनी भी भाजी की खेती है, खासकर भाजी में, तो हम चाहेंगे कि रासायनिक खादों का उपयोग बिल्कुल मत हो।
हम्म, हम्म। हम्म।
और जितनी भी देसी पद्धति है, जैसे गोबर खाद है, नीम खली है, सरसों खली है, इसको सड़ा सड़ा के पूरा खेत में डाल दे, और नहीं तो भुरकाव कर दे, और गोबर खाद का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा करो, तो बिल्कुल ही इसमें इतना ज़्यादा हरापन आएगा, इतना अच्छे उसके पत्ते होंगे कि आपको चिंता करने की आवश्यकता ही नहीं।
गोबर खाद है। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आपका बाजार में आपका जब भाजी जाएगा तो हाथों हाथ उसको बिक जाएगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, तो ये आप बढ़िया जानकारी देवे एकर बर। अच्छा, कहूँ बीज तैयार करना है भाजी के, तो ओकर बर कैसन ढंग के देखभाल करना चाहिए और कैसन पौधा रहे तेकर बीज अच्छा होई?
हम्म। बिल्कुल, कोई भी भाजी के अपने को बीज तैयार करना है तो वो भाजी से ही तैयार हुई और ज़्यादा उसमें जतन करने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
भाजी का जैसे पालक है, मेथी है, धनिया है, एक एक दो दो तीन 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 बार तक उसका कटिंग ले लो।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कटिंग लेने के बाद उसको छोड़ दो।
हम्म।
छोड़ने के बाद उसमें पानी और खातू बराबर डालते रहो।
अच्छा। हम्म।
जैसे हम भाजी के रूप में ले रहे हैं तो ठीक है कि रासायनिक खाद का उपयोग नहीं किए, लेकिन जब हम बीज उत्पादन कर रहे हैं तो उसमें रासायनिक खाद का उपयोग करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
तो अब उसमें यूरिया और फास्फोरस ये अपने को डालना है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
डालने के बाद उसमें सिंचाई करना है।
हम्म, हम्म।
सिंचाई करने के बाद फिर से इसमें हरापन आना शुरू हो जाएगा और हरापन के साथ साथ बीच बीच में उसमें जो है फूल के लिए लंबी लंबी डंगालें आना शुरू होंगी और उसके बाद उसमें जो है पूरे में बीज बनेगा।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
वो बीज अपना जो पक जाएगा तब उसको अपन निकाल लेंगे।
हम्म, हम्म। अच्छा, ये बीच में का अ, परेशानी आथे? कोई कीड़ा मकोड़ा के तो उस समय कैसन दवाई डालना है?
हाँ हाँ, क्या होता है जब बीज उत्पादन करते हैं तो फिर ये मानो कि दो से ढाई सम मंथ महीना महीने में अपने को छोड़ना पड़ेगा, तो उसमें फिर बीच बीच में कीड़ा आते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे मान लो माहो अभी आ रहा है लेकिन बाद में माहो नहीं आएगा, क्योंकि जैसे जैसे गर्मी आएगी माहो खत्म हो जाएगा, तब उसमें काटने वाले कीड़े आएंगे, रस चूसने वाले दूसरे आएंगे, माहो नहीं आएगा लेकिन जैसिड आएगा।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। और छेदा वाला कहीं पत्ती लेके हम बाजार भेजन तो ओकर कीमत नहीं मिले।
बिल्कुल। तो और जब छेदा वाले पत्ती रही तो फिर फल भी कम उसमें बनी, बीज भी कम बनी, तो उसमें फिर अपने को कीड़े का अपने को
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हम्म, हम्म।
नियंत्रण करना है।
एक जात जात हम एक चीज़ और जानना चाहबो, अ, प्याज भाजी लगाना है, है ना, तो वो समय अ, का सावधानी रखना चाहिए?
हम्म। सबसे अच्छा प्याज भाजी का समय जो अभी है, अभी अपने प्याज भाजी को अपने को लगाना, प्याज भाजी का मैं बीजा भी लाया हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म।
ये प्याज भाजी
ये सीधा उनारना है कि थरहा डालबो?
नहीं, इसको सीधा खेत में लगा देना है।
हम्म, हम्म।
और उसके बाद क्या करना है, आपको भाजी के रूप में उखाड़ लेना है।
हम्म, हम्म।
भाजी अगर अपने को प्याज भाजी लेना है तो ये जो स्थिति है, इस ये सबसे अच्छा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
इसके बाद प्याज भाजी का रेट नहीं मिलेगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कंद ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है और छोटा भी नहीं रखना है। मैं दोनों प्रकार के लाया हूँ, ये दोनों प्रकार के कंदों को जो है
हम्म। हम्म, हम्म। अतके तक चूरे पके में भी अच्छा रहते और स्वाद भी रहते।
बिल्कुल इसके ऊपर फिर कंद जो है बढ़ेगा तो प्याज भाजी फिर नहीं बिकता है। तो प्याज भाजी के रूप में यूज़ करना है तो अपने को सीधा सीधा खेत में डाल देना है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और अगर अपने को दोनों रूप में लेना है तो उसको लाइन में लगाना है, पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी में अपने को थरा लगाना है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
पहले नर्सरी तैयार करना है, उसके बाद थरा लगाना है पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी में।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
और बीच बीच में फिर क्या करना है कि पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी में लगाने के बाद बीच बीच के पौधों को भाजी के रूप में उखाड़ लेना है और बाकी बीजों को ज़्यादा घना ना हो और कांदा बनने वाले जितनी भी पौधे हैं उनको छोड़ देना है, वो दूरी रखना है 25 से 25 सेंटीमीटर।
हम्म, हम्म। ताकि ज़्यादा घना होना हो और कांदा बने को जगह। हम्म। जी हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो बीच बीच के एक हटा दे और 25 सेंटीमीटर को मेंटेन करना है।
हम्म, हम्म। जी हाँ, तो आज आप मन बहुत अच्छा जानकारी दे भाजी की खेती के बारे में, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे किसान भाई मन देखे कि कहूँ भाजी के व्यवसायिक खेती करना चाहते हो तो छत्तीसगढ़ में एक अपार संभावना है, बस थोकन ध्यान दे के सावधानी से आ, अपन खेती करो, बहुत जल्दी पकने वाला फसल है, तैयार होने वाला, और अपन फ़ायदा के सोचो। और आप मन ला कार्यक्रम हमार कैसे लगिस एकर बारे में हमला जरूर लिख के भेजाओ। हमार पता है भुइयां के गोठ द्वारा निदेशक दूरदर्शन केंद्र शंकर नगर रायपुर छत्तीसगढ़, पिन नंबर है चार नौ दो शून्य शून्य सात। तो अपन प्रतिक्रिया हमला जरूर लिख के भेजाओ और अवैया कार्यक्रम में फिर एक नया विषय लेके आवो। तब तक बर विदा दो, राम राम।